हेलो फ्रेंड्स मैं विकास एक बाद फिर से सौगत करता हूँ हमारे चैनल विक्के सेकेड्मी की ओन्लाइन क्लासेज में दोस्तो मैंच ट्रिक शोटकट के पिछले विडियो में हमने जाना हम कैसे शोट्रिक का यूज करके कैसे स्क्वाइर रूट फाइंड आउट कर सकते हैं अगर आपने हमारे पूराने सारे विडियो नहीं देखे हो तो प्लीज उसे जरूर देख लिजिए उनके लिंक मैंने इसी विडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए आज मैं आपको बताने वालों क्यूब रूट अफ एनी नंबर यूजिंग शोट्रिक हम कैसे शोट्रिक का यूज करके किसी भी नंबर का क्यूब रूट फाइंड आउट कर सकते हैं दोस्तों आगे बनने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज उसे जरूर कर दीजिए चलिए शुरू करते हैं किसी भी नंबर का क्यूब रूट पता करने से पहले हमें 1 तू 10 तक के क्यूब पता होने चीए आप एक बार इसे देख लीजिए इनका यूज हम किसी भी नंबर का क्यूब रूट शोट्रिक का यूज करके फाइंड आउट करने में करेंगे क्यूब रूट अगर हमें शोट ट्रिक का यूज़ करके किसी भी नंबर का क्यूब रूट करना आता है तो हम easily find out को सकते हैं जैसे यहाँ पर मैंने नंबर लिखा है 2197 इसका अगर क्यूब रूट निकालना है तो मैं 3 सेकंड की अंदर अंदर इसका क्यूब रूट find out कर सकते हैं इस नंबर का क्यूब रूट हो गया 13 दोस्तो आप भी इस शोट ट्रिक का यूज़ करके किसी भी नंबर का क्यूब रूट find out कर सकते हैं चली देखते हैं शोट ट्रिक तो सबसे पहले जैसे 2197 का क्यूब रूट निकालना है अब जैसे 197 की unit digit 7 है तो यहां पर हम देखेंगे की unit digit 7 means 3 का cube is 27 and इसकी unit digit 7 है तो 2197 में एक digit हो जाएगी 3 अब दूसरी digit पता करते हैं 2 1 cube is 1 and 2 cube is 8 तो 2 इस 1 और 8 के बीच में आता है तो हम स्मोल वाले number 1 को select करेंगे and 1 हमारा first number हो जाएगा 3 हमारा second number हो जाएगा और finally 2197 का cube root हो जाएगा 13 एक और example से समझते हैं जैसे अगर 50653 का cube root निकालना है तो same right side से 3 digits को select करेंगे और बागी को अलग divide कर देंगे फिर इसकी unit digit 3 है means यहां पर 343 means यहां पर 7 का cube की unit digit 3 है तो हमारा number हो जाएगा 7 दूसरे number find out करने के लिए same process 50 means 3 cubes 27 and 4 cubes 64 यह 50 इन दोनों के बीच में lie करता है तो इससे just छोटे वाले number 27 means 3 is the first number and 7 is the second number तो इस number 50653 का cube root हो जाएगा 37 last example से समझते हैं जैसे अगर 226981 का cube root निकालना है तो same process तो इससे right side से two parts के इंदर divide कर दिया है 991 में 1 1 का cube इसकी unit digit है 1 तो एक number हो गया हमारा 1 second number find out करने के लिए same process 226, 216 and 343 means 6 cubes 216 and 7 cubes 343 इसके बीच में लाई करता है तो इससे just छोटे वाले number 216 उसको select करेंगे and 6 cube is 216 तो 6 हमारा first number हो जाएगा and 1 हमारा second number हो जाएगा तो 226981 का cube root हो जाएगा 61 दोस्तो यह method उन्हें number के लिए applicable है जिनका perfect cube root बनता है इनका cube root आप निकालने की try कीजिए इस short trick के द्वारा and अच्छा लगे तो हमें comment भी कीजिए दोस्तो मेरी यह सारी short trick वीडियो की series आपके लिए बहुत helpful रहेगी आप bank, competition, ssc, किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं तो आप हमारी वीडियोस regular देखते रहे हैं और सीखते रहे हैं तो दोस्तो अगर आपको हमारा आज काई वीडियो अच्छा लगाओ उप्योकी लगाओ तो हमारी वीडियो को like करे, share करे, comment करे और यादी अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं कियाओ तो please अभी कर लीजिए Thank you so much